हाई फ्रेंड्स वेलकम ओन यूर चैनल माई इंजिरिंग सपोर्ट विद आ वेरी इंपोर्टेंट न्यू वीडियो लेक्चर दोस्तों आज का हमारे विशे है कि लिए क्लियर कवर नोमिनल कवर और इफेक्टिव कवर में क्या डिफ्रेंस होता है क्योंकि यह ज़्यादा तर फ्रेंसर्स इंजिनियर्स के लिए कन्फ्यूजन का विशे रहता है तो आज मैं आपके सभी डाउट 100% क्लियर करूँगा जानने के लिए आप मेरे साथ अंत सरफसे मेंजर की जाती है यह मेंली रिफंट बार को प्र्रोटेक्ट करने के लिए प्रोवाइड गया जाता है अब इसके मे備 परपज क्या है यह क्यों दिया जाता है तो पहला तो reinforcement को corrosion means जंग लगने से बचाने के लिए दूसरा reinforcement को fire resistant provide करने के लिए और तीसरा एक adequate distance maintain करने के लिए ताकि reinforcement में एक required stress develop हो सके ओके friends आईए अब clear cover nominal cover और effective work के difference को देखते हैं तो पहला है clear cover तो जैसा कि आप image में देख रहे हैं कि clear cover reinforcement बार के outer से concrete के outer surface तक के distance को कहते हैं ओके friends दूसरा है nominal cover तो code IS 456 के close 26.4.1 के नूसार clear cover को ही nominal cover कहा जाता है पहले इस distance को ही clear cover कहा जाता था जो नाम अब obsolete करके nominal cover कर दिया गया है तो reinforcement bar के outer से exposed outer concrete surface तक के distance को nominal cover कहा जाता है यह cover किसी भी बार में हो सकता है चाहे वो longitudinal bar हो main bar हो या फिर link और stir up और हाँ nominal cover कभी भी die-off bar से कम नहीं होता यह दियान रखना friends अब बात आती है effective cover की तो effective cover वो distance होता है जो major किया जाता है member के outer face से center of area of main reinforcement तक means steel bar के centroid तक और यह dimensions ज्यादा तर design calculation के लिए यूज की जाती है तो effective cover का formula होता है हमारा clear cover पलस total die-off stir up पलस die-off main reinforcement bar divided by 2 आए तीनों की definition एक example से समझते हैं तो माल लो आपकी एक फिगर है जिसमें आपका die-off stir up है डी इस इकल तो 8 mm डाय ओफ main reinforcement बार है डी इस इकल तो 16 mm clear cover हमारा 80 mm तो effective cover हो गया आपका effective cover is equal to clear cover पलस डी पलस डी डिवाइड बाइड 2 80 mm पलस 8 mm पलस 16 बाइड 2 is equal to 68 mm पलस 8 mm is equal to 96 mm हो गया आपका effective cover ओके फ्रेंड्स तो यह है कुछ recommended main reinforcement cover जो आपको हमेशा याद होने चाहिए as a good civil site engineer तो आज की वीडियो में यहीं तक और उमीद करूँगा कि अब आपका clear cover nominal cover और effective cover में doubt clear हो चुका है और यह जानकर यह आप के लिए जरूर useful रहेगी तो जानकर यह अच्छे लगी हो तो वीडियो के ज्यादा से ज्यादा लाइक और share करना ना भूलेगा तो चलिए फ्रेंड जल मिलता हुमारी नेक्स वीडियो में आप लोगों के लिए एक और हैतरीन टोपिक के साथ तब तक के लिए विदा लेना चाहूंगा धन्यवाद